दोस्तों, ज़्यादातर जो बैंक है वो अपने Saving Accounts Holder को जो ब्याज है तीन से चार परसेंट तक का देती है। इसके साथ आपको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड दिया जाता है कुछ चार्जेस देने के बाद, और आपको लॉकर Facility भी दी जाती है अगर आपका Saving Bank Account है उस बैंक के अंदर, या फिर इसके अलावा आपको इंश्योरेंस कवर भी दिया जाता है पांच लाख रुपए तक का DICGC की तरफ से। लेकिन दोस्तों, बैंक ऑफ इंडिया द्वारा एक नया upgraded saving bank account feature जारी किया गया है। यानी अब जो भी बैंक ऑफ इंडिया के कस्टमर होंगे, चाहे वो पुराने कस्टमर हो या कोई नए कस्टमर जो बैंक ऑफ इंडिया से जुड़ेंगे, अपना Saving Bank Account open करवाएंगे, तो अब उन्हें ये Facility, उन्हें ये कंसेशन, उन्हें ये कन्वीनियंस सब दिया जाएगा। इन नए फीचर के साथ अब Saving Bank Account आपके लिए लाया गया है। यानी अगर आप एक Saving Account Holder है, एक सैलरीड एम्प्लॉयड है, एक इंडिविजुअल है, एक यूथ है, एक स्टूडेंट है, एक हाउस होल्ड है, तो आपके लिए ये सभी फायदे अब आपको इस Saving Bank Account में ही मिल जाएंगे, जिसके अंदर आपको इंश्योरेंस कवर के साथ आपको कुछ कंसेशन भी दिया जाएगा। तो दोस्तों आइए आज के इस वीडियो के अंदर हम देखते हैं कि इस Saving Bank Account के अंदर क्या-क्या अपग्रेडेशन किए गए, यानी क्या-क्या नई Facility अब आपको प्रोवाइड की जाएगी, चाहे आप पुराने कस्टमर हो या आप नए कस्टमर हो। बैंक ऑफ इंडिया चाहती है कि उनसे ज्यादा से ज्यादा जो लोग हैं, जो नए कस्टमर है, वो जुड़े, जिस वजह से ये upgraded saving bank account feature जारी किया गया है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कौन से कौन से फीचर जो है बैंक ऑफ इंडिया अब अपने Saving Account Holder को देने वाली है। तो दोस्तों चैनल बनाए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहें। आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और बात करते हैं बैंक ऑफ इंडिया द्वारा अपने सभी नए कस्टमर और पुराने कस्टमर जो सैलरी अकाउंट होल्डर है, हाउस होल्ड है, इंडिविजुअल है या कोई स्टूडेंट है, इनके अलावा भी अगर कोई सेविंग अकाउंट होल्ड करता है तो उन लोगों के लिए अब upgraded saving account facility feature नए लाए गए हैं, कंसेशन के साथ, कुछ Facility के साथ, इंश्योरेंस कवर के साथ। तो किन किन फैसिलिटीज को दिया जाएगा? तो सबसे पहले जो Facility वो दी जाएगी इंश्योरेंस कवर रिलेटेड। जो सेकंड Facility है वो रिटेल लोन्स रिलेटेड और लॉकर Facility भी आपको दी जाएगी कंसेशन रेट पर। और इसी के साथ जो चौथा जो, आ, पॉइंट है वो debit and credit card related facility आपको दी जाएगी। तो ये चार पॉइंट के अंदर आपको Facility क्या-क्या मिलने वाली है, आइए इसको थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। तो दोस्तों आइए अब जानते हैं क्या-क्या Facility आपको दी जा रही है बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। तो अगर आप एक Saving Account Holder है तो ये Upgraded Facility आपको दी जाएगी, जिसके अंदर सबसे पहले आपको जो Facility दी जा रही है वो है इंश्योरेंस कवर की। अब क्या-क्या इंश्योरेंस कवर इसके अंदर किया जाएगा, जो पांच लाख का DIGC की तरफ से इंश्योरेंस है वो तो अलग से है, लेकिन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा अगर आप Saving Accounts Holder है तो Upgraded Saving Account के लिए आपको क्या इंश्योरेंस Facility दी जाएगी। तो सबसे पहली जो Facility आपके लिए होगी वो होगी group personal accident death cover insurance. अब अगर आपका एक्सीडेंट होता है तो उस केस में आपके लिए group personal accident insurance cover दिया जाएगा बैंक ऑफ इंडिया द्वारा, जो डेढ़ करोड़ तक की लिमिट रखी गई है, यानी डेढ़ करोड़ तक आपको इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा अगर आपका एक्सीडेंट होता है। इसके अलावा अगर बात करें, अगर आप एयर में ट्रैवल करते हैं, फ्लाइट से ट्रैवल करते हैं, तो उस केस में अगर आपके साथ कोई हादसा हो जाता है तो एक करोड़ तक का इंश्योरेंस कवर और दिया जाएगा आपको। तो दोस्तों बैंक ऑफ इंडिया के अंदर अगर आपका Saving Bank Account Holder है तो अब आपके लिए खुशखबरी है, आपके लिए एयर रिलेटेड अगर आप फ्लाइट में ट्रैवल करते हैं या फिर अगर आपका एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो उस केस में आपको एक करोड़ और डेढ़ करोड़ तक का insurance cover bank of India द्वारा दिया जाएगा। दोस्तों इसके बाद जो हमारी सेकंड पॉइंट है वो है रिटेल लोन्स रिलेटेड। अगर आप बैंक ऑफ इंडिया के अंदर Saving Account Holder है और लोन लेने जाते हैं तो उस केस में आपको कंसेशनल रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा, यानी नॉर्मली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगती है उससे कम में आपको जो है लोन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा दिया जाएगा। इसके साथ आप पर कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लगाई जाएगी, यानी वेवियर ऑफ प्रोसेसिंग फीस आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने उस लोन को लेने के लिए। जो थर्ड पॉइंट हमारा है वो है लोकर Facility. अगर अब आप gold and diamond Saving Account Holder है तो आपको कंसेशनल लोकर Facility मिलेगी, यानी जो भी, अ, रेंट लोकर Facility पर लगता है उस पर कम रेंट आपको देना होगा। और इसके साथ आपको फ्री लोकर Facility अगर आप प्लेटिनियम Saving Account Holder है, प्लेटिनियम Saving Account Holder है तो आपको फ्री में लोकर Facility दी जाएगी। दोस्तों हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो है डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड। तो international debit and credit card आपको दिया जाएगा with global access and acceptance के साथ। इसके साथ आपको फ्री में क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा और आपको हायर लिमिट दी जाएगी पांच लाख रुपए तक पोस्ट ऑफिस Saving Account के लिए और क्रेडिट कार्ड यूजेस के लिए। तो दोस्तों ये सभी Facility जो है वो बैंक ऑफ इंडिया अपने नए कस्टमर और पुराने कस्टमर दोनों को ही दे रही है Upgraded Saving Account के फीचर के साथ। तो इस फीचर के द्वारा आपको बहुत सारे कंसेशन, बहुत सारे बेनिफिट, बहुत सारे फायदे जो है वो अब Saving Account Holder को दिए जाएंगे। जो नए कस्टमर है उनको अट्रैक्ट करने के लिए दिए जा रहे हैं और जो पुराने कस्टमर है उनको बरकरार रखने के लिए ये फायदे दिए जा रहे हैं, ये कंसेशन दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी अभी तक Saving Bank Account नहीं है बैंक ऑफ इंडिया के अंदर तो जल्द से जल्द अपना अकाउंट जो है बैंक ऑफ इंडिया के अंदर खुलवाएं और ये सभी लाभ, ये सभी Facility आप जल्द से जल्द आप भी पा सकते हैं।